जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे कि एग्जाम हॉल में, एग्जाम हॉल यानी कि board exam 2023 में अगर आप परीक्षा देने जाते हैं तो OMR SHEET कैसे भरिएगा जिससे कि आपका आंसर सही हो, ठीक है, और आपका रिजल्ट बने। तो उसी के बारे में दोस्तों आज हम जानेंगे। तो चलिए आपके सामने यहाँ पर सबसे पहले निर्देश वार्निंग दिया गया है कि आपको क्या-क्या ले जाना है, कैसे लिखना है और क्या नहीं ले जाना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दो नंबर में। दो नंबर में सबसे पहले देखेंगे कि सिर्फ नीले या काले बॉल पॉइंट पेन का ही इस्तेमाल करें, जेल पेन का इस्तेमाल वर्जित है। दोस्तों आप केवल नीले और काले पेन को ही ले जाएं एग्जाम देते समय, ठीक है, और इसी दोनों पेन से लिखना है, इसके अलावा किसी भी पेन से आप नहीं लिखिएगा। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आपको जो है एग्जाम हॉल में OMR SHEET में कैसे भरना है, तो देखिए यहाँ पर दिया गया है सही विधि, यह है सही विधि और यह है गलत विधि। तो सही विधि क्या है कि जैसे कि आपके सामने में जब OMR SHEET दिया जाएगा तो उसमें ए बी सी डी करके ऑप्शन रहेगा, तो आप जो भरिएगा तो आपका सही विधि क्या होगा, आपका सही कैसे होगा उसको समझते हैं। आप देख रहे हैं कि आपके सामने जो ये गोला ब्लैक रंग से रंगा हुआ है, ये पूरा रंगा हुआ है, इसमें देखिए कहीं पर भी ऊपर खाली है, नीचे भी खाली है, इधर इधर कहीं पर भी खाली नहीं है, यानी कि इसको पूरा पूर्ण रूप से भर देना है अंदर में, तो ये हमारा सही होगा। बट कभी-कभी स्टूडेंट क्या करता है, ये जो गलत विधि है ना, कभी-कभी धरफड़ में यानी कि स्पीड में क्या करता है कि भरते भरते नीचे भर देता है, ऊपर खाली रह जाता है, या इधर भर देता है, इधर खाली रह जाता है, और कभी-कभी क्या होता है बीच में ऐसे ऐसे करके छोड़ देता है। तो इस स्थिति में अगर ऐसे भरते हैं तो आपका OMR SHEET जो है वो गलत हो जाएगा और आपको एक भी नंबर नहीं मिलेगा। और आप जितना भी बनाकर आएंगे आप बहुत पछताइएगा कि हमने क्या गलती कर दिया है जिसके कारण से मेरा रिजल्ट अच्छा नहीं आया, मेरा रिजल्ट बना ही नहीं। तो दोस्तों यही गलतियां हैं, ठीक है, जिसके कारण से स्टूडेंट अक्सर अच्छे मार्क्स नहीं लाते हैं और उनका रिजल्ट नहीं बन पाता है। तो आप हमेशा ध्यान रखें कि ऐसे आपको नहीं लिखना है, आप हमेशा इस चीज़ को प्रयोग करें और इसी तरह से लिखें तो आपका सही होगा, ठीक है। और पेन में कौन-कौन पेन ले जाना है, तो नीला पेन और काला पेन, ठीक है। चलिए अब देखिए चार नंबर को समझते हैं। देखिए अगला तीन नंबर में दिया गया है कि समस्त आवश्यक विकिरण विवरण सावधानी पूर्वक ओएमआर उत्तर पत्रक में भरना है, ठीक है। ओएमआर उत्तर पत्रक में निर्धारित स्थान पर अपना नाम व हस्ताक्षर की पूर्ति करें। दोस्तों आपका जो OMR SHEET दिया जाता है उसमें आपका नाम और हस्ताक्षर दोनों भरना होता है, उसको भरना है, ठीक है। फिर चार नंबर में देखिए आपका पंजीयन संख्या, पंजीयन वर्ष, रोल कोड, रोल नंबर, प्रश्न पुस्तिका क्रम संख्या, ये सभी आपको भरना है, ठीक है। आज वैसे तो अभी आजकल जो भी exam होता है उसमें आपका रोल नंबर, पंजीयन, मतलब ये पंजीयन संख्या जो भी हो, कुछ कुछ उसमें आपका नाम और बहुत चीज उसमें लिखा हुआ रहता है। जो नहीं लिखा है इस सब में से आपको उसको ओएमआर में इसी तरह से भरना है, ठीक है। और देखिए दोस्तों, आपको exam में क्या गलती नहीं करना है। ओएमआर उत्तर पत्रक में कोई भी अन्य निशान नहीं लगाएं। अब कभी-कभी क्या हो जाता है कि इसमें भर दिए हैं और इसमें भी थोड़ा टिक लग गया तो ये आपका गलत हो जाएगा। जिस ऑप्शन को रंगते हैं, ए बी सी डी में से बी को रंग रहे हैं तो उसी को रंगिए, उसके अलावा किसी को टच भी नहीं करिए, ठीक है। किसी भी अन्य कागज, गणना मशीन, मोबाइल फोन आदि का इस्तेमाल वर्जित है और ऐसा करने पर अयोग्य ठहराया जाएगा, आपको जुर्माना भी लगेगा और जेल भी किया जाएगा। गलत चीज आप नहीं ले जा सकते हैं, मशीन, कैलकुलेटर, फलना चिलना जो भी डिवाइस हो आप नहीं ले जा सकते हैं, ठीक है। आपको पता ही होगा कि जो ओएमआर उत्तर पुस्तिका होता है वो इलेक्ट्रॉनिक स्कैनिंग संसाधन से की जाती है, ठीक है। अधूरा या गलत भरने पर आपका ओएमआर पत्रक अमान्य हो सकता है। जो भी आपका ये OMR SHEET जाता है, exam देते हैं तो वो चेक होने जाता है तो वो मशीन के माध्यम से चेक होता है। अगर उसमें आप थोड़ा भी गलती भरते हैं, ठीक है, अगर इस तरह से भरते हैं तो वो आपका रिजेक्ट कर देगा, आपका आंसर नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह से आप OMR SHEET को भरें, इस तरह से नहीं भरना है। एग्जाम हॉल में नीला और काला पेन ले जाना है, किसी भी तरह का डिवाइस नहीं ले जाना है। जो भी आपका रोल कोड हो, रोल नंबर हो, उसको पंजीयन पंजीयन संख्या हो, उसको आप OMR SHEET में सही ढंग से भरें। तो दोस्तों इसी यही सब करना होता है और इससे ज़्यादा इसमें कुछ नहीं होता है OMR SHEET में, ठीक है। तो हमें उम्मीद है कि ये आपको समझ में आ गया होगा और आप लोग गलती नहीं करेंगे और हम उम्मीद करेंगे कि आप लोग को अच्छा नंबर हो और आप लोग अपना नाम रोशन करें। तो दोस्तों आज का क्लास कैसा लगा आप लोग कमेंट करके जरूर बतलाइएगा। अगर आप लोग को समझ में आ गया है और आप लोग गलती नहीं करिएगा, ठीक है। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि इसी तरह से आपको रोज डेली नया नया वीडियो मिलता रहे। तो दोस्तों मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए प्रेम से बोलिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।